ओम वंदेगवा मातर मित्रो स्वास्थरक्षा से प्रभाप सबका स्वागत करती है मित्रो आज हम बात करते हैं तीन मुख्य बड़ी समस्याओं के विश्य में ठकान रहना नीद ना आना और कंसंट्रेशन है कि नहीं कि एकागरदा की कमी टैडनेस नीद ना आने को क्या कहत मुझे पता नहीं है हाप पर कुछ अंग्री जी शब्द मेरे हिंदी में भी समझ पाएंगे तो आपको क्योंकि मुझे इंग्लिश जादा आती नहीं पर आजकल डिमांड आ रही है कि आप इंग्लिश में भी थोड़े शब्द बोलें तो मैं अच्छी से समझ में आये पर खड़ा हो जा इस तरह के से कान पकड़ा के उसको खड़ा कर दिया जाता था क्लास में क्लास के बाहर कहीं भी और कान पकड़ने होते तो और कान हमें देखा कि हमने कभी ऐसे कान नहीं पकड़े हैं हमने हमेशा ऐसे कान पकड़े हैं उसके पीछे का कारण मुझे एक दिन स यायजीव सा कुछ हो रहा था मैंने पतानी क्यों कर ऐसे किया पकड़ के किया तो मुझे अपने से समय बहुए तो मुझे नेंद आ गई और में सो गई मुझे अनीन नहीं आ ले थी उसने कुछ समस्या ओगे तो तो उस समय मुझे नीन आ गई तो जब मैंने इस अफ्रेयस को किया तो मैंने आप वेरे पास आते हैं प्रणाय माद owdek keep on उनको कुछ लोगों को बता है कि आप ये करके देखिए, उन्होंने भी किया, उन्होंने 10-15 दिन किया, उन्होंने बोला दिती, बहुत अच्छा लगता है, करने में मज़ा आता है, और करने के बाद पूरा बोडी रिलेक्स लगता है, वीजे ऐसा कि हम जानते हैं, हाथ पे स कान शांत रहेगा, तो आप अच्छे से गगार्ता कर पाएंगे, आपकी गगार्ता अच्छी हो जाएगी, कंसंट्रियशन आपको अच्छा हो जाएगा, चलिए कैसे होगा, करना कैसे हम आपको बताते हैं, कान जो उपर का हिससा, अपको कान पर ही बताऊँ, ध्यान दें, उस समय आपने कान में कुछ पहना नहीं होना चाहिए, कान में कुछ भी चुबने वाला नहीं होना चाहिए, आने था आपको लेने के देने पढ़ सकते हैं, तो बाली वाली आपने जो पहनी है, उसको निकाल के इस सब्यास को करें, इसलिए मैंने भी कुछ नहीं पहना है, न और फिर दस बार यूँ घुमा दीजिए, आपको पता चल रहा है, काम मेरा दिख रहा है, क्योंकि मैं देख नहीं पा रही हूँ, आप देख पाएंगे, क्योंकि इसकी कैमरे में वीडियो बन रहा है, तो कैमरे की स्कीन बहुत छोटी होती है, तो मुझे समझे में नहीं आत है, अच्छा, उसके बाद इतना करने के बाद आप विप्रीथ हांत लेंगे, उससे आप ठीक से कर पाएंगे, यह देखिए, इसको ऐसे पकड़ना है, और यह पूरा काम इस तरीके से आपको घुमाते चले जाना है, आप चाहें तो दोनों कानों को साथ में भी कर सकते हैं या एक-एक कान को भी आप कर सकते हैं, इस तरीके से आप पूरे कान को, यह मैंने पहले बहार किया है, अब यह बीच वाला भाग जो है, जो अंदर वाला भाग कहा जाता है, उसको मैं पकड़ रही हूँ और उसको भी पैसे ही कर रही हूँ, मित्रो, बहुत सरलता से आपक को करना है, इसमें कुछ भी आपको बहुत अधिक पीडा लग रही है, तो उसको हलके से दबाईए, वो आपके अंग की पीडा को आपको बता रहा है, कोई बात ने, उसको हलके से दबाईए, और फिर यह जो हिस्सा है, इसको आप हलके से ऐसे करके, जो अलग सा जो निकला यह भागी दी पकड़ के दबाया जाए इस तरह से तो याद दस्त बहुत अच्छी होती मजबूत होती है तो आप इसको इस तरह के से पकड़ के दबा सकते हैं आप चाहें मैंने आपको एक कान करके दिखाए क्योंकि मैं एक कानी कैमरे के सामने ला सकती हुआ दोनों कान साथ में करके दिखा रहे हुआ दोनों कान पर मैं कैमरा नहीं लगा सकती इसलिए ऐसे देख पाएंगे यह देखिए आप इस अभ्यास को करिए आपको पता चलेगा कितना सरलता से कितना सहस्ता से आप अपनी थकान को उतार पारे उसके बाद पांच मिट आखे बंद करके सांसों पर ध्यान करते बैठ जाएए आप देखेंगे कि आपको कितनी चल्दी नीद आ गई है क्योंकि मैं कर रही हूँ मैंने किया है उसके बाद मस्तिश्क इतना शांत हो जाता है ऐसा लगता है इसके सर से कोई बोज उतर गया है आप करेंगे तो आपको पता चलेगा उ कुछ अलग मिला है यह करके देखिए आपको पता चलेगा और आपकी देह में कोई अने रोग विशेश है कैसा भी रोग है हमारी बहुत सारी प्लेलिस्ट है जिनमें अलग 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 रोगों पर वीडियो दे रखे हैं मित्रो आपकी एक शिकायत होती है कि मैं कैमेरी की तरफ देखके बात नहीं कर पाती है क्या हो रहा मुझे पता चलना चाहिए और मुझे आदत हो ही है तो बेच में बात अदुरी शोड़ दी थी तो आपको कोई भी रोग विशेश है कैसा भी रोग है हमारी बहुत सारी प्लेलिस्ट है जिनमें आप वीडियो देख सकते है और हर वीडियो के विबरण में नियम पालन प्रणायम और व्यायम दिया है करिए तैनमन मस्तिष्क बाल जड़ने सेरकर कैंसर तक के सभी रोगो समाधान हमारी वीडियो समें आपको मिलेगा और बिना किसी विशेश और शदी सेवन के मिलेगा और नंबर चाहिए तो पनी पे मांगेगे नंबर कभी नहीं मिलेगा धन्यवाद वंदे मात्रम